हेलो फ्रेंड्स, हम समझने जा रहे हैं WhatisMorpheme, Morpheme क्या चीज़ है और इसके कितने टाइप होते हैं। दोस्तों पार्ट वन में मैं सिर्फ इतना बताऊंगा। नेक्स्ट पार्ट में जो फ्री एंड BoundMorpheme है इसके आगे टाइप्स हैं, lexical, grammatical, inflectional and derivational, इनको समझेंगे। और कन्फ्यूज़न ना हो इसलिए इस पार्ट में मैंने सिर्फ इतना कवर किया है। First thing to remember is that morpheme is a word और a part of word which have meaning. कोई भी ऐसा शब्द या किसी शब्द का कोई ऐसा हिस्सा जिसका कोई मीनिंग है, हम उसे Morpheme कहेंगे। And the second and the most important thing to remember is that which cannot be further divided into meaningful small parts. हम Morpheme उसे कहेंगे जिस वर्ड को आगे स्मॉल मीनिंगफुल पार्ट्स में हम नहीं बांट सकते। तो दोस्तों इसको समझने के लिए आप एग्जाम्पल ले लीजिए, bat, cat, rat, hat etcetera. तो बैट का क्या मीनिंग है ये तो आप जानते हैं, लेकिन जब हम इसे डिवाइड करते हैं, आप अगर बी को अलग कर दीजिए, एट को अलग कर दीजिए, अभी हमें लगेगा कि एट का तो मीनिंग है, ये एक मीनिंगफुल थिंग है, तो एट भी Morpheme हो सकता है इस वर्ड में। लेकिन नहीं दोस्तों, क्योंकि जो मीनिंगलेस नीचे रिमाइंडर बचता है, मीनिंगलेस पार्ट बचता है, जिसे हम बी कह रहे हैं यहाँ पे, उसका कोई मीनिंग नहीं है, इसलिए एट इसका Morpheme नहीं होगा। Morpheme क्या है? पूरे का पूरा word B A T bat. हम इसको आगे फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते, क्योंकि अगर डिवाइड करते हैं तो कुछ मीनिंगलेस रिमाइंडर बचता है हमारे पास। ऐसे ही कैट ले लीजिए, सी ए को अलग कर दीजिए, टी को अलग कर लीजिए, दोनों का तो कोई मीनिंग नहीं हुआ। लेकिन अगर आप सी को अलग करते हैं, ए टी को अलग करते हैं, तो एट का मीनिंग होता है। लेकिन Morpheme क्या कहता है कि हम आगे उसको फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे पास यहाँ मीनिंगलेस रिमाइंडर बच रहा है। तो ये Morpheme जो होगा, पूरे का पूरा वर्ड होगा, वो Morpheme कहलाएगा और हम इसे आगे डिवाइड नहीं कर सकते। I hope आपको इतना समझ में आ गया है। अभी हम बात करते हैं कि Morpheme के कितने टाइप्स होते हैं। सो फ्रेंड्स, Morpheme होते हैं दो टाइप के, एक होता है free morpheme and another one is bound morpheme. दोस्तों फ्री मतलब आज़ाद, इंडिपेंडेंट, स्वतंत्र। तो इस तरह के जो वर्ड्स हैं जिनको हम आगे डिवाइड नहीं कर सकते वो हुए FreeMorpheme. आप अपने आसपास ही बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, देख लीजिए। आप अपने फ़ैन को देख लीजिए, हम फ़ैन, अभी हमने जैसे ऊपर समझा बैट, कैट, एट का तो मीनिंग है लेकिन बी रिमाइंडर बचता है। तो ऐसे जो भी वर्ड्स होंगे जो अपने आप में फुलफिल हैं, लाइक बैट, फ़ैन, आपके पास आपका बेड हो गया, एट्सेट्रा एट्सेट्रा, ये सारे के सारे दोस्तों FreeMorpheme हैं, क्योंकि हम इन्हें आगे डिवाइड नहीं कर सकते। और FreeMorpheme के भी दो टाइप होते हैं, one is lexical and grammatical. अब लेक्सिकल में कौन-कौन से आते हैं, ग्रामेटिकल में कौन-कौन से आते हैं, मैं आपको ये नेक्स्ट पार्ट में समझाऊंगा। Type of our morpheme is bound morpheme. तो बाउंड मतलब जो जोड़ के बनाया हो किसी चीज़ को, वो अपने आप में फ्री नहीं है, वो किसी के ऊपर डिपेंड है, it is not complete in itself.
तो दोस्तों इसे सहारा लेना पड़ता है FreeMorpheme का, ठीक है। तो फ्री BoundMorpheme क्या हो गया, जो किसी के ऊपर डिपेंड है, यानी कि FreeMorpheme के ऊपर डिपेंड है, दो शब्दों को मिलाकर बना है, है ना। अभी इसको हम आगे दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। इसके दो टाइप्स हैं, इन्फ्लेक्शनल एंड डेरिवेशनल। तो दोस्तों आई होप आपको अभी तक ये समझ में आया कि Morpheme क्या है, Morpheme के कितने टाइप्स होते हैं, FreeMorpheme क्या है, BoundMorpheme क्या है। अभी नेक्स्ट टॉपिक में हम कवर करेंगे FreeMorpheme के दो types, lexical grammatical and bound morpheme के दो टाइप्स, इन्फ्लेक्शनल एंड डेरिवेशनल। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये समझ में आया होगा। अच्छा लगा तो please like share subscribe. Thank you very much.